एक हाथ में साबुन शैंपू एक हाथ में व्लॉग ही ही वाट्सअप गाइस व्लॉग तो चलिए आपसा व्लॉग करते अभी मुझे फिलाल नहीं जाना था बट मेरे पास सोप नहीं था तो मैं अभी जा रहा हूँ प्राइम मार्ट और मैंने लहां से नहीं स्टाट करा क्य भार को आपको शीन दिखाना तक कैसे है क्या चल रहा है तो चलिए अब जाते प्राइम मार्ट और वहां बर जाके दिखाता अपको अभी पूरा इंस्टिटिट खा लिए बहुत मतलब अजीव अजीब अजीब चाल लग रहा है पूरे इंस्टिट में पहले जैसा लगी पहले हम गुमते थे कैसे भी चलिए अभी जाती प्राइमार्ट शोप लेकर एक फिर नाने जाना है एक सोप लेना चली निकलते अब देख लेते हैं यहां से क्या लेना क्योंकि अब बहुत बेड़ ने यह तनी एक कपड़े मतलो कपड़े नी एक नाने का सोप लेना फिर हमको निकलना क्योंकि भीड़िया पर करना बुरी बात है अब तो चलिए जब जाते रूम पे नहाग ढोके एकदम मस्त रेड़ी होता हुआ यह सही है यह अंगल सही है मतलब यह फ्लीब जो है ना ऐसा यह सही है पहले कि इतने बच्चे गुमा करते थे इस टाइम अभी कोई नहीं निकल रहा भार मेरे को तैसा दग दग को रहे है एक हाथ में साबुन शैंपू एक हाथ में ब्लॉगिंग और साइकल है सेखंड नेरी चीजे अज का मेनु गाइज ऐसा कुछ है राइस चापाती हो अगर आप देख लेना हातों गैस चेली अपना लंच हो गया है सब कुछ हो गया है अभी मैं फिलाल दगाई खाके मस्त थोड़ा रेश्ट करूंगा रेश्ट करके फिर जाएंगे हम बच्चा बच्चा जाते अभी ह थोड़ी दवाई खाता हो एक खासी की है और शर्दी है मुझे बस और पुछ नहीं है जो कि नार्मल ही होते रहता है कौन बोला की ऐसे कोवड़ी होता है तो सबच जाते हैं मतलब कोवीड टेस्ट करवाई है अभी देख लेंगे तो चली गाइस अभी आज का लाइस में सब्चा जाते हैं निकलते दवाई खाके दब बाहर जाकर दवाई वगएर लेक आता हो खासी की उखा की क्या बता आगे बढ़ी पॉसिटिव आ आगया तो मालूमिंगा क्या हैं अब होप कि नेगेटिव आजा और सभी सलामत रहें तो चली अभी जाते हैं दभा एकाके स यहां पर अभी में थोड़ा सा बचावा एडिटींग कर रहा हूँ ताकि मतलब भूत नौज आ रहा है यार बहुत नौज आ रहा हुआ है इतनी मसता आते है आपको नौज आ रहा होगा इरिटेशन हो रहा होगा बट मेर्कों इसकी हवा जो आ हुआ है दिश्टन नेचर जो सब्सक्राइब निकलना है थोड़ा सो के उड़ गया था बहुत नील लगे थी तो टैबलेट थी तो इसके बहुत ज़दा नील लगी और उसके बाद मैं अभी उठाओ अभी फिलार टाइम हो रहा है साथ बच कर 20 मिनिट और अभी आकर फोड़ा मुफेश वगारा करके फिर दिनर करके फिर थोड़ा अंदर की एरिया में दिखाता उपको कैसा मतलब क्या है उस सेट तो जाने नहीं देरे रेसिडेंसिल एरिया पे लैट से देख रहते क्या है उपतर कोई है क्या सिक्रूरीटी वगएरा है हमको मारो हमको जिंदा मत छोड़ो सालो तो चलिए अभी मुग अगेर दोह लिता हूं और बाव दूल ठीक करके जाते डिनर करने निकलते चलो फटाफट से एकदम अंदरे में मेरा मुझ तो नहीं दिख पाएगा सही से बाहर का एरिया दिखाता आपको चिज़े मेज जाने का रोड़ है ना तो इस साइड भी जलोना जल्दी यहां पर भी सिकुरूटी लगा के रखा है क्योंकि रेसिडेंशल एरिया में कोई जाये ना पूरे जीसी में मतलब गजंदर सरकल में कोई नहीं दिखाई दे रहा है सारे अपने अपने रूम में सबको क्वारंटेन कर रखा है मेरे हिसाब से लग रहा है सबके लगे पड यहां पर कोई नहीं होता वैसे भी यहां पर कोई नहीं होता और अब भी तो हाप पर कोई होगा भी नहीं है यहां से जाते रेसिडेंशल एरिया से फिर उस साइट से चलेंगे अगर में गेट से भार जाना होना तब भी जा सकते विकाउस यहां पर भार जाने के अभी तक कोई restrictions नहीं है अंदर बाहर अंदर जाने के मतलब exit आउट यह सब चलता है बट ओनली यह है कि social distance में maintain रखना है तो कोई जादा ही पहल जाएगा पहले जाएगा पहले अभी हम फिलाज है अपने अधान माइट माइट के सामने और यहाँ पर इतना कुछ ऐसे इतना रियक्त नहीं है जैसे कोई फेला है यह पर एक्दम खाली खाली मौसा हमें यह अपर वैसे ही होता है खाली होते सब लग कोई यह आथ है कि एह अपना मेंगेट का इन्ट्री है यह आउट है और वह वाला है ऐसा है अपने साइकल भी खराब हो चुकिए ऐसे लग रहा है आवाज निकाल रही है क्या हो गया क्या मालूम इसको वहाँ पर गाइस उन्हें ने जो बना के रखा ना वह जो है एकदम प्यूटिफूल एकदम फिल करा था है कि इंट्री भाइस सब एकदम तगड़ी आए मिल जाए तो जरूर आना जरूर विजिट करना इस आएट को बहुत अच्छा लगता है आप पर आने के बाद एकदम आपको भी कुछ ना कुछ तो करने का मन करता है लाइफ में और आप ऐसे वेले बैटे हो कभी एक बार आएट आजाओ आपको समझ जाएगा कि कुछ ना कुछ नकुछ तो लाइफ में करना चाहिए खुछ न कुछ तो लाइफ में कुछ तो उखार नी चाहिए हम भी कुछ तो सबसे ज्यादा मन व्लॉगिंग करता है ना के कोडिंग वगर यह तो मुझे जरा भी पसंद नहीं है तो व्लॉगिंग ही मेरा फॉर्स प्राइटी है और पढ़ाई व्लॉगिंग पढ़ाई बस यही करता हो मिलते अगले व्लॉग में स्टेटून गाईस और ऐसे इंट्रेस झाल झाल झाल